तो बहुत टाइम से जिसका दोस्तों हमें बेसबरी जिंतार था OnePlus की Nord की नई एक smartphone बहुत ही जल लॉंच होने वाली है जिसका दोस्तों नाम आ रहा है Nord CE और अब इसके specifications वगेरा बहुत ही जादा like leaks वगेरा तो थे ही थे confirmation भी देखने को बहुत चीज़ों की मिल चुकी है जैसे बाई अगर हम बात करें इस phone की बारे तो इसकी pricing प्रॉक्शमिली 25,000 रुपय होने वाली है और यह जो phone आने वाल है दोस्तों यह OnePlus Nord का कह सकते है दोस्तों की same specifications की जैसे कुछ आएगा likewise अगर हम बात करें कुछ कुछ चीज़े same होने वाली है अगर यहां पे दोस्तों प्रोसेसर की बात करें एक बजारा difference है यह दोस्तों यहां पे आपको Qualcomm के तरफ से आने वाला Snapdragon 750G देखने को मिल जाएगा जो कि दोस्तों यह processor अभी Mi K10i में भी है और दोस्तों बहुत सारी phones अगरा में आरा है तो OnePlus भी इस प्रोसेसर का यूज़ का यूज़ का यूज़ का यूज़ करेगा अपने इस Nord CE 5G में और इसकी pricing approximately 25,000 उपय होने वाली है ऐसी leaks अगरा है क्योंकि OnePlus नहीं यह दावा दिया है कि इस बार यह जो price के phone अगरा आएंगी यह affordable और भी जाद होंगे यानिकी Nord से भी जाद affordable होंगे तो definitely अभी Nord की pricing approximately 29,000-30,000 तक चल रही है इसकी pricing approximately 25,000 तक होगी इसके लावा दोस्तों वही कुछ specifications जो आपको देखने को मिले थे OnePlus के Nord 6GB वाले में यानिकी आपको यहां पर भी एक अच्छी M-Lit screen देखने को मिल जाएगी 90 years के refresh rate के साथ आएगा साथ के साथ दोस्तों camera वागरे की बात करें पीछे के साथ दोस्तो 48 Megapixel का main sensor देखने को मिल सकता है वहीं दोस्तों front में punch hole selfie camera होने वाला है specifications leaks नहीं आए है कितने Megapixels का होगा बद दोस्तों यहां पर जैसे OnePlus Nord में dual camera का setup यहां पर single camera का setup होने वाला है अब alls के वाला वागई यहां पर बात करें batteries वगरे की तो यहां पर भी आपको approximately 4000 approximate 4000 mh की battery देखने को मिल जाएगी साथ के साथ दोस्तों यहां पर आपको जो मिलेगा दोस्तों support power charging वगरे का 30 watt charge के साथ आएगा इसके लागई बाकी सारी चीज़े camera वगरे को लेके बात करें तो बाकी सारी चीज़े लग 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 सिमिलर ही यह successor हम नहीं बोल सकते OnePlus Nord का यह दोस्तों कहा सकते हैं कि एक और budget में आया हुआ फोन OnePlus Nord की सीरीज में और दोस्तों बहुत इजल OnePlus Nord 2 भी आ रहा है जो successor होगा OnePlus Nord का जिसके approximate pricing 30 से लेके दोस्तो 35,000 तक हो सकती है जिसमें और भी ज्यादा अच्छे specifications वगे रहा हैं जैसे कि दोस्तों processor और अच्छा है जए पर दोस्तों अगर में इस phone की बात करें डेफिनली काफी से बढ़िया phone होने वाला है OnePlus Nord CE बहुत लोगों को दोस्तो 25,000 के range में एक अच्छा phone चाहिए होता है दोस्तों 5G पर आने बाद ये phone काफी जादा अच्छा होगा इसकी मैं गैनेटी दे सकता हूँ इसके अलबाग यहां पर और कुछ specifications वैसे लेके leaks नहीं आये है इतना ही पता चल रहा है कि दोस्तों OnePlus Nord CE की प्रेसिंग प्रेसिंगे 25,000 रुपय होगी 750G का प्रोसेसर होगा जो कि यह प्रोक्रमिट सही प्रोसेसर आपको देने को मिलेगा बागी दोस्तों आज की वीडियो करते हैं I hope आपको अच्छी ले वीडियो अच्छी ले कि दोस्तों लाइक करतीजिएगा अगर मारे चाल पर ने सब्स्क्राइब करने में दूलेगा बहले कि दमाने में दूलेगा मिलत के वीडियो में थैंक्स पर वॉच्छें